आप सभी छात्रों का स्वागत है सुभास सेटेडी सेंटर यूटूब चैनल पर आज का यह वीडियो का च्छा 12 के छात्रों के लिए काफी ज़्यादा इंपोर्टन्ट है क्योंकि इस वीडियो के द्वारा हम आपके साथ साजा करेंगे सामान हिंदी का जो यहां आप देख सकते हैं प्री बोर्ड परिच्छा 2022 के लिए माडल पेपर और इस माडल पेपर के द्वारा हम आपको बताएंगे कि किस तरीके से आपकी परिच्छा में प्रस्ण पत्र में प्रस्ण पूछे जाएंगे और किस तरीके का paper आपकी board परिच्छा और pre-board परिच्छा में आएगा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ जो model paper है pre-board परिच्छा 2022 के लिए काफी ज़्यादा important है यहां से प्रस्ण आपकी परिच्छा में जरूर पूछे जाएंगे इसलिए इस माडल पेपर को आप जरूर तयार कर लीजेगा और आपको चैनल की प्लेलिस्ट में बहुत से महत पूर वीडियो देखने को मिल जाएंगे जिनें देखकर आप अपनी प्री बोर्ड और बोर्ड परिच्छा 2022 की बहतर तयारी कर सकते हैं तो यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सस्क्राइब कर लीजेगा और बेल आइकन को दबा जरूर दीजेगा ताकि आने वाली प्रतेग वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंसता रहे तो यहां आप देख सकते हैं पेपर का जो पूरांग होगा कितना होगा सव नंबर का पेपर होगा यानि आपके पेपर का पूरांग के क्या होगा सव नंबर का और समय कितना रहेगा तीन गंटे पंदरा मिनिट का आपका जो समय रहने वाला है पेपर का तीन गंटे पंदरा मिनिट का रहेगा और यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ सामान से नोट से लिखा है या निर्देश लिखा हुआ है कि प्रारंब के 15 मिनट परिछार्थियों को प्रशनपत्र पढ़ने के लिए निर्धारित हैं प्रारम्ध के 15 मिनियट आपको प्रष्ण पत्र पढ़ने के लिए दिये जाएंगे और यहा पर आप देख सकते हैं आपका पेपर दो खण्डों में विभाजित है खंड का और खंड खा में तो यहां पर आप देख सकते हैं खंड का में प्रस्ण पूछे गए हैं प्रशन संख्या एक का हिंदी का प्रथम नाटक है यहां आप देख सकते हैं चार विकल्प दिये गए हैं और इन में से कौन सा हिंदी का प्रथम नाटक है सही जबाब आपको देना है और सही जबाब देने पर आपको एक नंबर मिल जाएगा यानि जो बह विकल्पी प्रशन पूछे जाएंगे प्रतेक प्रशन एक नंबर का पूछा जाएगा यहाँ पर एक खा कें तरगत प्रशन पूछा गया है 84-27 की वारता के लेखक हैं दिये गए विकल्पों में से 84-27 की वारता किसकी रचना है तो यहाँ आप देख सकते हैं एक नंबर का प्रशन यहाँ भी पूछा गया है दूसरा है बलच नमा उपन्यास है तो यहाँ आप देख सकते हैं चार विकल्प दिये गए हैं सही जब आप देने पर आपको एक नंबर यहाँ से भी मिल जाएगा तो कुछ इसी तरीके के प्रशन आपसे पूछे जाने हैं और ये प्रशन भी काफी ज़्यादा important है अगला प्रशन है एक गहा के अंतरगत हिंदी का प्रथम यात्रा ब्रतांत सर्यू पार की यात्रा लिखा गया है सरियु पार की यात्रा है हिंदी का प्रथम यात्रा-ब्रतांत और इस यात्रा-ब्रतांत के लेखक कौन है यहाँ पर इस प्रश्ण के उत्तर में सही जबाब क्या हो जाएगा दिये गए बिकल्पों में से तो सही उत्तर जब आप देंगे तो एक नंबर आपको यहां से भी मिल जाएगा प्रशन संख्या एक अंगा के अंतरगत पूछा गया है गुनाहों का देउता क्रत है किसकी रचना है गुनाहों का देउता और यहां प्रशन मोस्ट इंपोर्टेंट है इसे जरूर तयार कर लीजेगा प्रशन संख्या दो काधी बहु विकल्पी पूछा जाएगा यहां पर आप देख सकते हैं भक्ती आंदोलन का स्रेय जाता है भक्ती आंदोलन का स्रेय किसे जाता है यहां आप देख सकते हैं चार विकल्प दिये गए हैं राइट एंसर देने पर एक नमबर आपको मिल जाएगा तो इसी तरह के प्रशन पूछे जाने हैं और यह प्रशन भी काफी ज़्यादा इंपोर्टन्ट हैं यहां आप देख सकते हैं प्रशन संख्या दो खा के अंतरगत पूछा गया है प्रयोगवाद को नई कविता की संग्या दी यहां पर दिये गए विकल्पों में से प्रयोगवाद को नई कविता की संग्या किसने दी सही जवाब देने पर एक नमबर मिलेगा अगला प्रशन है चिंता मड़ी कभी हैं यहाँ पर चार विकलब दिये गए हैं सही जबाब देने पर एक नमबर मिलेगा और अगला प्रशन है हिंदी का प्रथम कभी माना जाता है तो हिंदी का प्रथम कभी किसे माना जाता है एक नमबर का यहाँ भी प्रशन पूछा गया है और अगला प्रशन है दो अंगा के अंतरगत मुकरियां रचना है दिये गए विकल्पों में से मुकरियां किसकी रचना है एक नंबर का यहां प्रशन पूछा गया है तो यहां पर आप देख सकते हैं प्रशन संख्या एक प्रशन संख्या एक में पांच बहुविकल्पी प्रस्ण आपसे पूछे जाएंगे पेपर में और प्रतेक प्रस्ण एक नंबर का होगा यानि दस नंबर के क्या पूछे जाएंगे बहु विकल्पी प्रस्ण पूछे जाएंगे जिनमें से पांच प्रस्ण होंगे आपके हिंदी गद्य साहित्य के इतिहास पर आधारित औ निमनलिखित गद्यांस पर आधारित प्रशनों के उत्तर दीजिए यहां पर आप देख सकते हैं most important गद्यांस दिया गया है और गद्यांस के नीचे प्रशन दिये गए हैं और आपको गद्यांस पर आधारित प्रशनों के उत्तर देने पर कुल कितने नंबर मिलेंगे 5 गु यहां से मिल जाएंगे तो चाहे तो आप प्रशन संख्या तीन का गध्यांस आधारित प्रशनों के उत्तर दें चाहे जो तीन के अथवा में यहां पर आप देख सकते हैं तीन का जो अथवा है इस गध्यांस के जो प्रशन पूछे गए हैं यहां पर आप देख सकते हैं ती निम निलिखित पद्यांस पर आधारित प्रस्नों के उत्तर दीजिए और यहां पर आप देख सकते हैं दो पद्यांस दिये गए हैं आपको किसी एक पद्यांस के नीचे दिये गए प्रस्नों के उत्तर देना है और आपको 10 नंबर यहां से भी मिल जाएंगे प्रस्नि संख् पांच का जो की इस प्रकार से पूछा जाएगा आपके पेपर में निम्नलिखित में से किसी एक लेखक का साहितिक परिचे देते हुए उनकी प्रमुख रचना का लेख कीजिए तो यहाँ पर तीन विकल्प दिये होंगे और तीन प्रमुख लेखकों के नाम भी दिये होंगे आपको किसी एक लेखक का साहितिक परिचे जीवन परिचे लिखना है और उनकी प्रमुख रचनाओं के नाम भी लिखने है जिसके लिए आपको यहाँ से कितने नंबर मिलेंगे पांच नंबर मिलेंगे और प्रस्न संख्या पांच खा जो की इस प्रकार से पूछा जाएगा निम्नलिखित में से किसी एक कविकास साहितिक परचे देते हुए उनकी प्रमुख क्रतियों पर प्रकाश डालिए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं तीन विकल्ब दिये गए हैं आपको किसी एक कविका साहितिक परचे यानि जीवन परचे देते हुए उनकी प्रमुख रचनाओं को भी लिखना है और जिसके लिए आपको यहाँ से भी कितने नंबर मिलेंगे पांच नंबर मिलेंगे तो प्रस्न संख्या छे जो की इस प्रकार से पूछा जाएगा दुरू यात्रा अथवा पंचलाइट कहानी का उद्देश लिखिए अथवा बहादुर कहानी का संशिप्त कथानक अपने सब्दों में लिखिए और सब्द सीमा कितनी होगी अधिक्तम 80 सब्दों में आपको लिखना है इस प्रस्न के उत्तर को तो चाहे तो आप प्रस्न संख्या 6 का उत्तर दें अथवा चाहे तो आप प्रस्न संख्या 6 के जो अथवा में प्रस्न पूछा गया है इस प्रस्न का उत्तर दें आपको पांच नंबर ही मिलेंगे अगला प्रस्न पूछा गया है प्रस्न संख्या 7 के अंतरगत सोपठित खंड कावि के आधार पर किसी एक खंड के प्रस्न क उत्तर दीजिए यहां पर आप देख सकते हैं पांच नंबर का प्रशन यह भी पूछा जाएगा आपके जिले में जो खंड काव निरधारित है आपको उसी खंड काव के आधार पर दिये गए प्रशन का उत्तर देना है यहां आप देख सकते हैं माली जिए आपके जिले में मुक्त यग्य खंड कावे निर्धारित है तो यहां आप देख सकते हैं मुक्त यग्य खंड कावे से दो प्रस्न पूछे गए हैं आपको किसी एक प्रस्न का उत्तर देना है और पांच नंबर पक्के कर लेना है इसी तरह से आप देख सकते हैं प्रते खंड कावि से दो-दो प्रशन पूछे गए हैं आपको सिर्फ एक प्रशन का उत्तर देना है अपने जिले में निर्धारित खंड कावि के प्रशन का और पांच नंबर पक्के कर लेना है और अगला प्रशन आठ का के अंतरगत पूछा जाएगा जो की पेपर में गद्यांसों में से किसी एक का ससंदर्व हिंदी में अनुवात कीजिए तो यहां पर दो गद्यांस मिल जाएंगे आपको शंक्सक्रत के और आपको किसी एक गद्यांस का संदर्व लिखना है और हिंदी में अनुवात करना है जिसके लिए आपको कुल कितने नंबर यहां से म प्रशन संख्या आठ खा के अंतरगत कुछ इस तरीके से प्रशन पूछा जाएगा दिये गए पध्यांसों में से किसी एक का ससंदर्व हिंदी में अनुवाद कीजिए यहां पर संख्यक्रप के दो पध्यांस दिये होंगे इसी तरीके से आपको किसी एक का संदर्व सहित हि के कर लेना है अगला प्रशन होगा प्रशन संख्या 9 के अंतरगत निमनलिखित मुहावरों और लोकतियों में से किसी एक का अर्थ लिखकर वाक्य में प्रियोग कीजिए यहां पर चार विकल्ब दिये गए हैं आपको किसी एक का अर्थ लिखना है और वाक्य में प्रियोग क करना है जिसके लिए आपको कुल दो नंबर यहां से मिल जाएंगे प्रशन संख्या 10 का के अंतरगत कुछ इस तरीके से प्रशन पूछा जाएगा निम्नलखित सब्दों के संद विच्छेद के सही विकल्प का चैन कीजिए तो यहां पर 10 का का जो फर्स्ट कुश्चन है यह इसी तरह से आप देख सकते हैं नायका का संद विच्छेद है और इसी तरह से आप देख सकते हैं परमार्था का संद विच्छेद क्या है दिये गए विकल्पों में से तो यह जो तीन प्रशन पूछे गए है प्रतेक प्रशन एक नंबर का है यानि जो 10 का के अंतरगत प् दिये गए निम्निलिखित सब्दों की विभक्त और वचन के अनुशार चैन कीजिए यहाँ पर आपको देख रहा होगा प्रशन संख्या 10 खा का जो फश्ट है आत्पनाह में विभक्त और वचन है आपको राइट एंसर देने पर एक नंबर मिल जाएगा इसी तरीके से आप देख सकते हैं दूसरा जो प्रशन है इस तरीके से नामने में विभक्त और वचन है चार विकल्प दिये रहेंगे आपको सही उत्तर चुनने पर एक नंबर मिल जाएगा प्रशन संख्या 11 का केंतरगत पूछा गया है निमनलिखित सब्द युगमों का सही अर्थ चैन करके लिखिए यहाँ आप देख सकते हैं 11 का का जो फश्ट है अंब अंबू इसमें से आपको बताना है कि दिये गए विकल्पों में से अंब और अंबू का सही अर्थ क्या है और इसी तरीके से यहाँ पर आप देख सकते हैं दूसरा भी है आपको बताना है सूर और सूर का सही अर्थ क्या है दो नंबर का यहाँ भी प्रशन पूछा जाएगा अगला प्रस्ण 11 खा के अंतरगत पूछा गया है निमनलिखित सब्दों में से किसी एक सब्द के दो अर्थ लिखिए यहाँ पर आपको किसी एक सब्द के दो अर्थ लिखने हैं और दो नंबर का यहाँ भी प्रस्ण पूछा जाएगा और यहाँ पर जो सब्द दिये गए ह यह सभी most important है आपकी pre-board और board परिच्छा के लिए यहाँ पर 11 गा के अंतरगत प्रशन पूछा गया है निमनलखित वाक्यांसों के लिए एक सब्द का चैन करके लिखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं दोपार के बाद का समय क्या कहलाता है यहाँ पर एक नंबर का यहाँ प्रशन पूछा गया है और चार विकल्प दिये गए हैं अगला है 11 गा का जो second question है जिसके पास कुछ ना हो तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ राजुक को सुद्ध करके लिखिये तो चार विकल्प दिये गए हैं आपको किसी एक जो है यानि सही उत्तर देने पर आपको एक नंबर यहां से भी मिलेगा तो यानि ये जो ग्यारागा के अंतरगत प्रशन पूछा गया है दो नंबर का प्रशन पूछा जाएगा इसी तरीके से ग्यारागा के अंतरगत प्रशन कुछ इस तरीके से पूछा जाएगा निम्नलिखित में से किनी दो को सुध्ध करके लिखे यहाँ पर चार वाक्य दिये गए हैं और आपको किनी दो वाक्यों को सुद्ध करके लिखना है और दो नंबर का यहाँ प्रशन आपसे पूछा जाएगा इसलिए आपको वाक की कवा सुद्धी करण करना भी आना चाहिए प्रशन संख्या बारा क्या के अंतरगत पूछा गया है करुड अत्वा सांत रसको सोदाहरण परिभासित कीजिए यह प्रशन पूछा गया है दो नंबर का और बारा खा के अंतरगत पूछा गया है अनुप्रास और उत्प्रेचा लंकार के अंतर को सोदाहरण इसपश्ट क इहां प्रशन फी दो नंबर का आया हुआ है और यहां संख्या सेमंने इस तरीके से पेसी इस्कूल के प्रबंधक को लिपिक के पद पर अपनी नियुक्ती है तो एक आवेदन पत्र लिखिए छे नंबर का यहाँ प्रशन पूछा जाएगा अथवा में भी प्रशन पूछा जाएगा कि अपना कुटीर उद्दोग प्रारंब करने है तो किसी बैंक के प्रबंधक को रण प्र से मिल जाएंगे प्रशन संख्या 14 जो की आपके पेपर का अंतिंद प्रशन होगा नियमनेलिखित विसेओं में से किसी एक पर अपनी भासा सैली में निबंध लिखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं पांच विकलप दिये गए हैं आपको किसी एक विसे पर अपनी भासा स ज़्यादा मित्रों में शेयर कीजिए मैं आपको जल से जल बताऊंगा इस माडल पेपर का संपूर सेलूशन और यह भी बताऊंगा कि किस तरीके से आपको पिरी बोर्ड और बोर्ड परिच्छा में काफी लिखनी है यह पेपर काफी ज़्यादा इंपॉर्टन है आपकी पिरी बोर्ड और बोर्ड परिच्छा के लिए इसे जरूर तयार कर लीजेगा आप कमेंट कीजिए और अपनी पढ़ाई को विहतर ढंक से करना आरंब कर दीजिए क्योंकि अब आपकी पिरी बोर्ड परिच्छाएं आपके करीब आ रही हैं तो पढ़ते रहिए मस्त रहिए जैहिंद